So good morning guys, तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के यानी कि 24 September के इंपॉर्टेंट current affairs को। तो इस प्रश्न में आपसे पूछ रहे हैं कि अभी हाल में खोजी गई नई समुद्री टॉर्डिग्रेड प्रजाति का नाम किस पूर्व राष्ट्रपति जी के नाम पर रखा गया? तो आंसर होगा डॉक्टर APJ Abdul Kalam. तो अभी Cochin University of Science and Technology के रिसर्चर्स ने समुद्री टॉर्डिग्रेड की एक नई प्रजाति की खोज की है, जिसका नाम उन्होंने दिवंगत पूर्व राष्ट्रपति डॉक्टर APJ Abdul Kalam के नाम पर रखा है। कहां पे मिली है ये? तो तमिलनाडु के रामेश्वरम में मंडपम तट पर ये पाई गई है और इसे नाम क्या दिया गया? बैटिलिप्स कलामी। और ये बैटिलिप्स कलामी ये भारतीय जल क्षेत्र में खोजा जाने वाला दूसरा और पूर्वी तट पर खोजा जाने वाला पहला समुद्री टॉर्डिग्रेड है, क्योंकि इससे पहले 2021 में केरल के वडकारा में भारत की पहली समुद्री टॉर्डिग्रेड प्रजाति खोजी गई थी। अब आप पूछोगे, आपके मन में आ रहा होगा ये टॉर्डिग्रेड क्या है भाई? तो मैं आपको बता दूं, इन्हें जल भालू भी कहा जाता है और ये पानी में पाए जाने वाले 8 पैरों वाला एक सूक्ष्म जीव है और इन्हें पृथ्वी पर सबसे कठिन जीवों में से एक माना जाता है, क्योंकि ये हर परिस्थिति में जीवित रह लेते हैं। यहाँ तक कि ये अंतरिक्ष में जीवित रहने वाला पहला ज्ञात जीव भी है। और डॉक्टर APJ Abdul Kalam की बात करें, जिनके नाम पे इसका नाम रखा गया, तो इन्हें आप जानते हो मिसाइल मैन ऑफ इंडिया कहा जाता है। अच्छा, मैं अगर आपसे पूछूं मिसाइल वुमेन ऑफ इंडिया किन्हें कहा जाता है, तो आंसर होगा टेसी थॉमस को। आपको याद होगा कुछ समय पहले उड़ीसा में जो व्हीलर द्वीप था उसका नाम भी डॉक्टर APJ Abdul Kalam जी के नाम पे रखा गया था। और इनका जो जन्मदिन होता है अब्दुल कलाम का 15 अक्टूबर को होता है, जिस दिन हम एक दिन भी मनाते हैं विश्व छात्र दिवस। तो ये आप ध्यान रखना। एक प्रश्न मैं आपसे पूछना चाहूंगा कि भारत का पहला डुगोंग कंजर्वेशन सेंटर ये कहाँ पे बना? डुगोंग, इसको समुद्री गाय या सी काउ आप कहते हो, तो डुगोंग कंजर्वेशन सेंटर ये भारत का पहला बना था कहाँ पे? तमिलनाडु में। ये पॉइंट भी जरूर याद रखना। बढ़ते हैं आगे। चलो फिर बताओ, हाल ही में किस राज्य में भारत का पहला प्रकाश स्तंभ उत्सव मनाया गया? तो आंसर होगा गोवा में। तो हमारे जो शिपिंग मंत्री हैं सर्बानंदा सोनोवाल, उन्होंने अभी भारत के पहले लाइट हाउस फेस्टिवल का उद्घाटन किया। कहाँ पे? गोवा की कैपिटल पणजी में स्थित ऐतिहासिक किले अगुआ आड़ा में 23 से लेकर 25 सितंबर तक ये चला। और ये उत्सव देश के सभी लाइट हाउसेस में मनाया गया, जिसका उद्देश्य क्या है? इन ऐतिहासिक लाइट हाउसों को पर्यटन स्थल में बदलना। वैसे भारत में 75 ऐतिहासिक लाइट हाउसों को पर्यटन स्थानों में बदलने के लिए शिपिंग मंत्रालय ने एक अभियान भी शुरू किया था। उस अभियान का नाम है light house heritage tourism. Light house क्या होते हैं आपको पता ही होगा, कई बार मूवीज में आपने देखे होंगे। तो जो नाविक होते हैं उनको खतरनाक उथले और खतरनाक चट्टानी तटों के बारे में चेतावनी देने का ये काम करते हैं और वे और ये जहाजों को बंदरगाहों के अंदर और बाहर सुरक्षित रूप से मार्गदर्शन करने में भी मदद करते हैं। मतलब जैसे कि आप शिप में जा रहे हो और आपको दिख जाता है कि इधर लाइट हाउस, इसका मतलब उसे देख करके आप समझ जाओगे कि मेरे को शिप उधर लेकर के नहीं जाना है, क्योंकि हो सकता है वहां पे बड़ी बड़ी चट्टाने हो पानी के अंदर, ऊपर से तो नहीं दिख रही है लेकिन नीचे चट्टाने होंगी तो आपका शिप टकरा जाएगा। तो इस तरह से ये आपको चेतावनी देने का काम कर रहे हैं। और लाइट हाउस से मुझे एक प्रश्न याद आता है कि स्टैटिक प्रश्न बनता है आपका कि भूमध्य सागर का प्रकाश स्तंभ किसे कहा जाता है? तो याद रखना स्ट्राम्बोली ज्वालामुखी को कहा जाता है और ये कहां पर है? इटली में है। अच्छा, यहाँ पे हमने बात करी भारत का पहला, तो भारत में बहुत सारी ऐसी चीजें अभी हुई है पहली बार, तो वो मैं आपको रिवाइज करा देता हूं। 2023 में भारत में जो भी चीजें पहली बार हुई है वो हम रिवाइज करते हैं। जैसे कि अगर आपसे पूछा था देश का पहला यूनिटी मॉल ये कहाँ पे बन रहा है? मध्य प्रदेश के उज्जैन में। अगर पूछे भारत का पहला कृषि डेटा एक्सचेंज ये कहाँ पे स्थापित हुआ? हैदराबाद में। ऑनलाइन गेमिंग में भारत के पहले उत्कृष्टता केंद्र की स्थापना कहाँ की गई? शिलोंग में। अभी पहली बार ग्लोबल प्लास्टिक ओवरशूट डे कब मनाया गया? 28 जुलाई 2023 को। भारत का पहला गिद्ध प्रजनन और संरक्षण केंद्र कहाँ पे स्थापित हुआ? उत्तर प्रदेश के महाराजगंज जिले में। भारत में पहली बार लुप्त प्राय हिमालयी गिद्ध का सफल प्रजनन कहाँ किया गया? असम में। उत्तर प्रदेश का कौन सा शहर बना वैक्यूम आधारित सीवर सिस्टम लगाने वाला पहला शहर? Agra. World cities culture forum में शामिल होने वाला पहला भारतीय शहर बना बंगलुरु। भारत का सबसे बड़ा प्राकृतिक आर्क ये कहां पे खोजा गया? उड़ीसा में। ईपीआर क्रेडिट, ईपीआर मतलब एक्सटेंडेड प्रोडक्टिव रेस्पॉन्सिबिलिटी, तो ईपीआर क्रेडिट पाने वाला देश का पहला नगरीय निकाय बना इंदौर नगर निगम। और सीबीडीसी, सीबीडीसी मतलब ई रुपया, मतलब सेंट्रल बैंक डिजिटल करेंसी, तो सीबीडीसी का इस्तेमाल करने वाला पहला नगर निगम बना पटना नगर निगम। और ग्रीन बॉन्ड जारी करने वाला पहला नगर निगम बना था गाजियाबाद और दूसरा बना था इंदौर। अब बात तो यहाँ पे गोवा की भी हुई है, तो गोवा के स्टैटिक और गोवा से रिलेटेड जो current affairs है वो भी मैं आपको रिवाइज करा दूं। पहले देखो ये रहा मैप में गोवा, कैपिटल इसकी पणजी है, और पणजी किस नदी के किनारे स्थित है? मांडवी नदी के किनारे थी। तो यहाँ के मुख्यमंत्री कौन है? प्रमोद सावंत, और गवर्नर कौन है? PS Sreedharan Pillai. आप जानते हो देश का सबसे छोटा, क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे छोटा राज्य गोवा है। अभी गोवा ने गृह आधार योजना शुरू की थी। इस साल 37 नंबर के नेशनल गेम्स होंगे गोवा में, जिसका शुभंकर है मोगा। और रेबीज मुक्त पहला राज्य गोवा ही है। हर घर जल प्रमाणित वाला पहला राज्य गोवा है। और अभी सरकारी अस्पतालों में फ्री आईवीएफ सुविधा शुरू करने वाला पहला राज्य भी बन गया गोवा। अभी गोवा ने ही ग्रामीण मित्र योजना शुरू की थी। अभी गोवा के मानकुराद आम को जीआई टैग मिला।
आपसे पूछे अभी पर्पल फेस्टिवल का मनाया गया था तो वो भी गोवा में। अच्छा यूं बताओ, गोवा को पुर्तगालियों से मुक्त कराने के लिए हमने कौन सा ऑपरेशन चलाया था? तो ऑपरेशन विजय 1961 में। तो ध्यान रखना ये पॉइंट्स। चलो फिर बताओ, अभी सितंबर में भारत और किस देश के बीच युद्ध अभ्यास 2023 का आयोजन हुआ? तो आंसर होगा अमेरिका। हम बात कर रहे हैं युद्ध अभ्यास 2023 की। ये हुआ भारत और अमेरिका के बीच में। ये इसका 19वां संस्करण था। कहाँ पे हुआ? अलास्का अमेरिका में, 25 से लेके 8 अक्टूबर तक। अच्छा वैसे अमेरिका के साथ हम और कौन कौन सी एक्सरसाइज करते हैं? वज्र प्रहार करते हैं, टाइगर ट्रियम्फ करते हैं, कोप इंडिया करते हैं, संगम एक्सरसाइज करते हैं। अभी ये कोप इंडिया तो हमने किया था कहाँ पे भी 2023 में ही, पश्चिम बंगाल में। और अभी सेल्वेक्स नाम का एक्सरसाइज भी हमने किया अमेरिका के साथ कोच्चि केरल में। तो मतलब आप देख सकते हो इस 2023 में अभी हमने अमेरिका के साथ 3 एक्सरसाइज कर लिए, ये कोप इंडिया, ये सेल्वेक्स और अभी ये युद्ध अभ्यास। और अगर कल का current affairs का वीडियो आपने देखा है तो जहां पे हमने सिम्बेक्स एक्सरसाइज की बात करी थी भारत और सिंगापुर के बीच में, तो उस क्वेश्चन में मैंने आपको 2023 के जितने भी इंपॉर्टेंट एक्सरसाइज है उस क्वेश्चन में मैंने आपको रिवाइज करवा दिए थे। तो आज मैं एक काम करता हूं, उसी में से 2-3 प्रश्न आपसे पूछ लेता हूं, इससे पता चलेगा कि आपको कितना याद है। तो पहला प्रश्न ये बताओ कि अभी डस्टलिक नाम का जो एक्सरसाइज है ये भारत और किस देश के बीच में हुआ था और कहां पे हुआ था? और ये बताओ नोमेडिक एलिफेंट नाम का एक्सरसाइज हमने किस देश के साथ किया था? बस ये दो प्रश्न मैं पूछ रहा हूं, इनके उत्तर देने की कोशिश करो कमेंट बॉक्स में। हम बढ़ते हैं अभी आगे। चलिए फिर बताइए, हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय सांकेतिक भाषा दिवस 2023 कब मनाया गया? तो आंसर होगा 23 सितंबर को। तो हर साल 23 सितंबर को साइन लैंग्वेज के बारे में जागरूकता बढ़ाने के लिए ये international day of sign language मनाया जाता है। तो जो लोग सुन नहीं सकते तो वो हाथों से इशारे करके अपनी बात कहते हैं, उसी को साइन लैंग्वेज कहा जाता है। और इस बार की थीम क्या है? A world where deaf people everywhere can sign anywhere, यानी कि एक ऐसी दुनिया जहां हर बधिर लोग कहीं भी हस्ताक्षर कर सकते हैं। अच्छा यहाँ पे 2-3 प्रश्न मैं आपसे पूछता हूँ, current affairs के प्रश्न कुछ स्टैटिक भी हैं। सुनो पहले कि अभी दुर्लभ भारतीय भाषाओं को ऑनलाइन लाने के लिए अभी एक प्रोजेक्ट एलोरा शुरू किया था, बता सकते हो किसने शुरू किया था? माइक्रोसॉफ्ट ने। और आपको याद होगा अभी उड़ीसा सरकार ने किस भाषा को 8वीं अनुसूची में शामिल करने की मंजूरी दे दी? ये भी current affairs का प्रश्न है, याद है क्या कौन सी भाषा है वो? तो याद रखना कुई भाषा। वैसे वर्तमान में 8वीं अनुसूची में कितनी भाषाएं हैं? 22, लेकिन शुरुआत में कितनी थी? 14 भाषाएं।
अच्छा, अगर मैं आपसे पूछूं कि ज्ञानपीठ जो पुरस्कार दिया जाता है वो कितनी भाषाओं में दिया जाता है, तो 22 तो वो अनुसूची वाली हो गई और एक अंग्रेजी और जोड़ लो, यानी कि 23 भाषाओं में। अच्छा, वैसे आपको याद होगा ज्ञानपीठ पुरस्कार से कि अभी 56वां ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला था नीलमणि फूकन को और इनका निधन भी हो गया। 57वां मिला था दामोदर माउजो को। और पहली बार कब और किसे मिला था? 1965 में मिला था जी शंकर कुरुप को मलयालम में। अच्छा, अगर मैं आपसे पूछूं यहाँ पे कि साहित्य अकादमी पुरस्कार भी होता है, वो कितनी भाषाओं में दिया जाता है, तो वो दिया जाता है, एक तो ये 22 अनुसूची वाली भाषाएं हो गई, एक अंग्रेजी और जोड़ लो और एक राजस्थानी, यानी कि टोटल 24 भाषाओं में। तो ये पॉइंट्स भी आपको याद रखने हैं। वैसे अभी रिवीजन वाली जो हमारी क्लास है वहाँ ये पॉइंट्स मैंने आपको रिवाइज भी करवाए थे, याद हो तो आपको। चलो अभी सितंबर के डेज भी मैं आपको रिवाइज करा दूँ। तो 2 सितंबर को विश्व नारियल दिवस, 5 सितंबर को इंटरनेशनल चैरिटी डे, 8 सितंबर को इंटरनेशनल लिटरेसी डे और विश्व फिजियोथेरेपी दिवस, 9 सितंबर को एक तो world electric vehicle day, Himalaya दिवस और विश्व प्राथमिक चिकित्सा दिवस, 10 सितंबर को विश्व आत्महत्या रोकथाम दिवस, 11 सितंबर राष्ट्र वन शहीद दिवस, 12 सितंबर दक्षिण दक्षिण सहयोग के लिए संयुक्त राष्ट्र दिवस, 14 सितंबर नेशनल हिंदी डे, 15 सितंबर एक तो विश्व लिम्फोमा जागरूकता दिवस और एक अंतर्राष्ट्रीय लोकतंत्र दिवस, 16 सितंबर को एक तो वर्ल्ड ओजोन डे और अंतर्राष्ट्रीय रेड पांडा दिवस, और अभी 17 सितंबर को विश्व रोगी सुरक्षा दिवस, 18 सितंबर वर्ल्ड बैम्बू डे और 21 सितंबर को वर्ल्ड अल्जाइमर डे और अंतर्राष्ट्रीय शांति दिवस मनाया था। और पूरे सितंबर माह को हम पोषण माह के रूप में मना रहे हैं, ये भी ध्यान रखना। बढ़ते हैं आगे। चलो फिर बताओ, अभी सितंबर 2023 में 20वां राष्ट्रीय पुस्तक मेले का आयोजन ये कहाँ पे किया गया? तो आंसर होगा लखनऊ में। तो हम बात कर रहे हैं 20वां राष्ट्रीय पुस्तक मेला कब से कब तक? 22 सितंबर से लेके 2 अक्टूबर 2023 तक। कहाँ पे? लखनऊ में, लखनऊ के बलरामपुर गार्डन में। और ये पुस्तक मेला ज्ञान कुंभ की थीम पर आयोजित हुआ। अच्छा, पुस्तक मेले यानी कि बुक फेयर से संबंधित दो current affairs के प्रश्न मैं आपसे पूछने जा रहा हूं, उत्तर आप सभी को करना है। अभी फरवरी की बात है, 45वां अंतर्राष्ट्रीय कोलकाता पुस्तक मेला, इंटरनेशनल कोलकाता बुक फेयर हुआ था। आपसे पूछ रहा हूं इसमें फोकल थीम देश कौन सा था? तो अभी तो उत्तर मैं आपको बता रहा हूं, तो आंसर होगा स्पेन। और एक और प्रश्न है कि 2025 में जो स्पेन में मैड्रिड बुक फेयर होगा उसमें थीम कंट्री के रूप में किसे इन्वाइट किया गया? तो याद रखना भारत। और देखो मैं आपसे कहता हूं जो रिवीजन वाली क्लास है, और ये बात मैं नए स्टूडेंट्स के लिए बोल रहा हूं, पुरानों को तो पता है भाई। यहाँ पे जो भी एक्स्ट्रा पॉइंट्स मैं आपको रिवाइज करा रहा हूँ current affairs के, वो मेरी कोशिश है कि जनवरी 2023 से मैं लूँ।
और हमने जो रिवीजन क्लास अभी स्टार्ट की है वो भी जनवरी 2023 से ही है। तो ये जो दोनों प्रश्न अभी मैंने यहाँ पे पूछे वो अभी रिवीजन क्लास, ज़्यादा क्लास नहीं हुई, अभी हमारी 11-12 क्लास हुई है, उसमें ये प्रश्न मैं आपको करा चुका हूँ, 2-3 बार करा चुका हूँ। तो अगर वो क्लास आप रेगुलर देखते हो तो आपको याद आ गया होगा। उसके अलावा अगर कोई ऐसा नया स्टूडेंट है जो कहते हैं कि हमने तो नई नई करंट अभी पढ़ना शुरू की है, अभी तक हम करंट नहीं पढ़ रहे थे, तो आप वो रिवीजन वाली क्लास देख सकते हैं, वो आपके लिए बहुत फ्रूटफुल साबित होगी। आपका टाइम भी बच जाएगा और जनवरी 2023 से जितने भी इंपॉर्टेंट current affairs है वो भी आप वहाँ पे रिवाइज कर लोगे, क्योंकि उस 10-15 मिनट की क्लास में हम लगभग 50-60 क्वेश्चन रिवाइज कर लेते हैं अगर सारे क्वेश्चन आप देखोगे तो। वहाँ पे उनका आपका रिवीजन होता रहेगा। साथ में इस daily current affairs की क्लास में भी मैं आपको लिंक करके चीज़ें रिवाइज कराता रहता हूँ, तो वही चीज़ें आपको जो वहाँ पढ़ोगे वही यहाँ पढ़ोगे, तो चीज़ों का ज़्यादा से ज़्यादा रिपीटेशन होगा, आपके आंखों के आगे से निकले कि बार बार सुनने को मिलेंगी, तो चीज़ें आपके माइंड में सेट होंगी और एग्जाम में यही चीज़ आपके काम आएगी। तो उस रिविजन वाली क्लास का फ़ायदा ज़रूर उठाना। अभी हम बढ़ते हैं आगे। चलो फिर बताओ, अभी हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय वकील सम्मेलन 2023 का आयोजन कहाँ पे किया गया? तो आंसर होगा नई दिल्ली में। अब ये प्रश्न इसलिए भी इंपॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि भारत में पहली बार इस तरह के सम्मेलन का आयोजन हुआ। तो अभी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने ही अभी 23 सितंबर को नई दिल्ली के विज्ञान भवन में अंतर्राष्ट्रीय वकील सम्मेलन 2023 का उद्घाटन किया। और इसका आयोजन किसने किया? बार काउंसिल ऑफ इंडिया ने 23 और 24 सितंबर को। और मैंने आपको बताया कि इस सम्मेलन का आयोजन भारत में पहली बार किया गया। और थीम क्या रही इस बार की? न्याय वितरण प्रणाली में उभरती चुनौतियां, emerging challenges in justice delivery system. और इस सम्मेलन का इस बार का उद्देश्य था राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय महत्व के कानूनी मुद्दों पर चर्चा करना। अब यहाँ पे देखो सम्मेलन की बात हुई है तो मैं एक काम करता हूँ, 2023 के जो इंपॉर्टेंट समिट्स या सम्मेलन है वो एक बार आपको रिवाइज करा देता हूँ। तो टॉप 10 समिट्स आपके सामने, चलो रिवाइज करते हैं। अभी आपको याद होगा हमारे जो वाइस प्रेसिडेंट है जगदीप धनखड़ जी, इन्होंने बांध सुरक्षा पर अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन का उद्घाटन किया था राजस्थान के जयपुर में। फूड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन ने किसानों के अधिकारों पर पहली वैश्विक संगोष्ठी का आयोजन किया था भारत में। अभी 12वां विश्व हिंदी सम्मेलन 2023 का आयोजन हुआ था फिजी देश में। और तीसरा विश्व हिंदू सम्मेलन का आयोजन होगा बैंकॉक में। अभी दिसंबर 2023 में भारत अंतर्राष्ट्रीय कपास सलाहकार समिति की 81वीं पूर्ण बैठक की मेजबानी करेगा। पांचवा विश्व कॉफी सम्मेलन ये पहली बार होगा भारत में, भारत में भी कहाँ? बंगलुरु में। और संयुक्त राष्ट्र का पहला जल सम्मेलन आयोजित हुआ कहाँ पे? न्यूयॉर्क में। दुनिया की पहली मानव रोबोट प्रेस कॉन्फ्रेंस का आयोजन हुआ जेनेवा स्विट्जरलैंड में। इंडिया मोबाइल कांग्रेस 2023 का आयोजन हुआ था जो कि इसका 7वां संस्करण था नई दिल्ली में। और खाद्य सुरक्षा नियामकों का वैश्विक शिखर सम्मेलन 2023 हुआ भारत में। तो 2023 के ये कुछ इंपॉर्टेंट समिट्स हैं, इनको ध्यान रखो। कुछ और भी समिट्स हैं वो हम आगे रिवाइज करेंगे, अभी के लिए टॉप 10 याद रखो। हम बढ़ते हैं आगे।
चलो फिर बताओ, अभी हाल ही में कौन सी टीम आईसीसी के तीनों फॉर्मेट में नंबर 1 स्थान पर आने वाली दूसरी टीम बन गई है दुनिया की? तो आंसर होगा भारत। तो याद रखना, भारतीय पुरुष क्रिकेट टीम या आईसीसी के तीनों फॉर्मेट में यानी कि ओडीआई, T20 international और टेस्ट क्रिकेट में नंबर 1 रैंक वाली टीम बन गई है अभी। और मैंने जैसा कि आपको बताया, पुरुष क्रिकेट में ये दूसरी बार हुआ है जब कोई टीम तीनों फॉर्मेट में पहले स्थान पर आई हो। इससे पहले साउथ अफ्रीका ने अगस्त 2012 में ये उपलब्धि हासिल की थी। मतलब भारत के लिए तो ये उपलब्धि पहली बार है, लेकिन पूरी दुनिया में आप देखोगे तो ये दूसरी बार हुआ है। पहली बार ऐसा साउथ अफ्रीका कर चुका है जब वो तीनों फॉर्मेट में नंबर 1 रहा हो 2012 में। और मैं आपको बता दूं, इस समय 4 भारतीय खिलाड़ी सभी फॉर्मेट में किसी न किसी रूप में पहले स्थान पर हैं। किसी न किसी रूप से मेरा मतलब है, जैसे कि मैं आपको बताता हूं, जैसे कि T20 international में नंबर 1 बल्लेबाजी में सूर्य कुमार यादव है, वनडे में नंबर 1 गेंदबाजी में मोहम्मद सियाज है, टेस्ट क्रिकेट में नंबर 1 गेंदबाज ये आर अश्विन है, टेस्ट क्रिकेट में नंबर 1 ऑलराउंडर ये रविंद्र जडेजा बने हुए हैं। तो मतलब किसी न किसी फॉर्मेट में कोई ना कोई भारतीय नंबर 1 पर है, चाहे वो बल्लेबाजी में हो चाहे गेंदबाजी में हो, लेकिन नंबर 1 है हम। देखो आईसीसी की बात करें, स्थापना 1909 में होती है और हेडक्वार्टर दुबई में है। चेयरमैन इसके ग्रेग बार्कले हैं, तो सीईओ जॉफ एलार्डिस है, ध्यान रखना ये। और आप जानते ही हो आईसीसी मेंस वर्ल्ड कप ये भारत में हो रहा है। कौन सा संस्करण है? 13वां संस्करण है। और इसका एंथम सॉन्ग क्या है? दिल जश्न बोले। इसका ब्रांड एम्बेसडर शाहरुख खान है और इसका शुभंकर क्रिक्टोवर। फिर बताओ, अभी हाल ही में किस बैंक ने MSME micro small medium enterprises के लिए नियो फॉर बिजनेस नाम से एक लेन देन बैंकिंग प्लेटफॉर्म लॉन्च किया? तो आंसर होगा एक्सिस बैंक। तो अभी एक्सिस बैंक ने MSMEs के लिए नियो फॉर बिजनेस नाम से एक लेन देन बैंकिंग प्लेटफॉर्म लॉन्च किया है। ये प्लेटफॉर्म GST अनुपालन चालान और end to end payment tracking जैसी सुविधाएं भी प्रदान करेगा। तो आप कह सकते हो ये नियो फॉर बिजनेस MSMEs की व्यवसायिक आवश्यकताओं के लिए वन स्टॉप सॉल्यूशन है। एक्सिस बैंक की स्टैटिक देखते हैं। स्थापना जैसे 1993 में हुई, हेडक्वार्टर मुंबई में है, MD CEO इसके अमिताभ चौधरी हैं और इसकी टैगलाइन होती है बढ़ती का नाम जिंदगी। बाकी अभी आप जानते हो इस SBI ने डिजिटल किराया भुगतान के लिए national first transit card launch किया था। यस बैंक ने आयरिस मोबाइल एप्लीकेशन लॉन्च किया, तो HDFC bank ये इलेक्ट्रॉनिक बैंक गारंटी शुरू करने वाला पहला बैंक बना था। तो ध्यान रखना ये पॉइंट्स। बढ़ते हैं आगे। चलो फिर बताओ, हाल ही में भारतीय सेना में शामिल स्वदेशी निर्मित स्वनिष्क्रिय एंटी टैंक माइंस का नाम क्या है?
तो आंसर होगा विभव। तो अभी हाल ही में 600 स्वनिष्क्रिय एंटी टैंक माइंस को भारतीय सेना में शामिल कर लिया गया और इन माइंस को विभव नाम दिया गया। दरअसल विभव एक पॉइंट अटैक एंटी टैंक युद्ध सामग्री है, मतलब इन्हें दुश्मनों के बख्तरबंद वाहनों को नष्ट करने के लिए और आतंकियों के द्वारा बिछाए जाने वाले बारूदी सुरंगों को नष्ट करने के लिए बनाया गया है। और ये पूर्ण रूप से स्वदेशी निर्मित है, मतलब भारत में बने हैं। किसने बनाया? DRDO ने बनाया है। आधुनिक प्लास्टिक से ये बने हुए हैं, तो इसका नाम विभव है, ये याद रखना। अच्छा, इसी तरह से निराक्षी नाम याद है आपको? ये एक पनडुब्बी है जो पानी के नीचे बारूदी सुरंगों का पता लगाएगी, पढ़ा था हमने। और लीसा क्या है? लीसा उड़ीसा ने भारत की पहली क्षेत्रीय AI news anchor launch किया था, उसी का नाम लीसा है। प्रबल भी पढ़ा था, भारत की पहली लंबी दूरी की रिवॉल्वर है जिसका निर्माण हुआ था कानपुर फैक्ट्री में। नभ मित्र क्या है? तो ये एक डिवाइस है जिसे इसरो ने बनाया था। इसे नाविकों के लिए बनाया गया था जो समुद्र में मछली वगैरह पकड़ने जाते हैं, या आप कह सकते हो मछुआरों की सुरक्षा बढ़ाने के लिए इसका निर्माण किया गया। और जेप्टो क्या है? 2023 का भारत का पहला यूनिकॉर्न बना था ये। स्मैश भी पढ़ा था हमने। ITI limited जो सरकारी कंपनी है इसने स्मैश नाम से लैपटॉप बनाए थे। और D9 sports आप जानते ही हो, क्रिकेटर दीपक चाहर ने अपना एक स्पोर्ट्स ब्रांड लॉन्च किया था D9 sports नाम से। और योस्ता क्या है? रिलायंस रिटेल ने योस्ता नाम से फैशन रिटेल लॉन्च किया था। तो ये सारे वो नाम हैं जो आपके सामने आए थे अभी current affairs में। तो मैंने आपको एक बार फिर से रिवाइज करा दिए ताकि आप कभी एग्जाम में आ जाए तो मिस ना करो कि कौन सी चीज़ क्या है। हम बढ़ते हैं आगे। चलो फिर बताओ, अभी हाल ही में कौन सा देश 53 वर्षों के बाद हांगकांग को पछाड़कर दुनिया की सबसे मुक्त अर्थव्यवस्था बन गया? तो आंसर होगा सिंगापुर। तो अभी कनाडाई थिंक टैंक फ्रेजर इंस्टीट्यूट के द्वारा जारी एक रिपोर्ट के अनुसार सिंगापुर या हांगकांग को पछाड़कर दुनिया की सबसे मुक्त अर्थव्यवस्था बन गई है। और आप कह सकते हो 1970 में विश्व आर्थिक स्वतंत्रता सूचकांक शुरू होने के बाद ये पहली बार है जब हांगकांग पहले स्थान से खिसक कर दूसरे स्थान पे आ गया। तो इसमें पहले स्थान पे सिंगापुर, दूसरे पे हांगकांग, तीसरे पे स्विट्जरलैंड, चौथे पे न्यूजीलैंड और पांचवें पे अमेरिका बताया गया। अच्छा चलो, यहाँ पे 2023 की इंपॉर्टेंट रैंकिंग में आपको एक बार फिर से रिवाइज करा देता हूँ, क्योंकि रैंकिंग को रिवाइज करे काफ़ी टाइम हो गया। तो आपको याद है सबसे इंपॉर्टेंट वर्ल्ड हैप्पीनेस इंडेक्स आया था अभी 2023 में, उसमें भारत 126 नंबर पर है, तो टॉप पे फिनलैंड है। और 126 से आपको मैंने याद कराया था रिलेट करके कि ग्लोबल पीस इंडेक्स, इसमें भी भारत 126 स्थान पर है और टॉप पे आइसलैंड है। और आइसलैंड एक और मामले में टॉप पर है, ग्लोबल जेंडर गैप इंडेक्स, लेकिन इसमें भारत 127 नंबर पे है, इसको जारी किया वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम ने। फिर ग्लोबल फायर पावर इंडेक्स पढ़ा, इसमें चौथे स्थान पे भारत और अमेरिका टॉप पर है। फिर हमने ऊर्जा संक्रमण सूचकांक पढ़ा था, इसमें 67 नंबर पे भारत है, तो टॉप पे स्वीडन रहा। इसको जारी किया वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम ने। वैश्विक स्पर्धा सूचकांक 2023 भारत 40वें स्थान पर है, टॉप पे डेनमार्क है। और अभी वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स आया, इसमें भारत 161 नंबर पर है, टॉप पे नॉर्वे है। इसको जारी किया रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर ने। और आर्थिक स्वतंत्रता सूचकांक इसमें भारत 131 नंबर पे है, तो टॉप पे सिंगापुर है। अभी हुरुन ग्लोबल यूनिकॉर्न इंडेक्स 2023 आया, उसमें पहले स्थान पे अमेरिका, दूसरे पे चाइना, तीसरे पे भारत है। फिर वर्ल्ड बैंक ने जो रसद प्रदर्शन सूचकांक 2023 जारी किया, उसमें भारत 38 नंबर पे है। तो ये 2023 के कुछ टॉप 10 रैंकिंग एंड इंडेक्सेस मैंने आपको रिवाइज करा है, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इनको तो ध्यान रखना। और गाइज ये था आज का हमारा करंट सेशन। बाकी इनकी प्रैक्टिस जरूर करें, इनकी क्विज बना करके अपलोड करता हूँ मैं आपकी crack exam एप्लीकेशन पे। PDF आपको चाहिए, PDF भी आपको वहीं पे मिल जाएगी, वो भी बिल्कुल फ्री में। क्विज लगाओ, वो भी बिल्कुल फ्री में है, डेली अपलोड हो जाती है क्विज आपकी। crack exam एप्लीकेशन का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, टेलीग्राम ज्वाइन कर लो, अगर नोटिफिकेशन नहीं आते हैं तो वहां से अपडेट मिल जाएगा, उसका लिंक भी नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। और पहली बार वीडियो को देख रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर से प्रेस करना ताकि आपको नोटिफिकेशन मिल सके, वरना नोटिफिकेशन नहीं मिलेगा आपको, बेल आइकन को प्रेस करना पड़ेगा। और क्या आप में से मैं जानना चाहूंगा कोई स्टूडेंट है जो इस वीडियो को पहली बार देख रहे हैं, अगर है तो मुझे बताइए। बाकी चलो अभी कल के current affairs का भी मैं आपको रिविजन करवा देता हूँ। तो पहला प्रश्न पूछा था भारत और किस देश के बीच में सिम्बेक्स एक्सरसाइज हुआ? सिंगापुर। और बताओ किसे अगस्त महीने के लिए ICC men's player of the month चुना गया? बाबर आजम को, पाकिस्तान के। विश्व राइनो दिवस मनाया 22 सितंबर। और अभी विश्व कुश्ती चैंपियनशिप में अंतिम पंघाल ने कौन सा पदक जीता? ब्रोंज। ओडिशा विधानसभा की पहली महिला अध्यक्ष बनी है कौन? प्रमीला मलिक। वेस्टर्न लैंड नाम का उपन्यास के लेखक कौन है? चेतना मारू। उत्तर प्रदेश के पहले अंतर्राष्ट्रीय व्यापार मेले का आयोजन कहाँ पे किया गया? ग्रेटर नोएडा। किस राज्य सरकार ने मुख्यमंत्री कृषक मित्र योजना शुरू की? मध्य प्रदेश। दुर्लभ धातु वेनेडियम की खोज कहाँ की गई? गुजरात में। दिल जश्न बोले किस अंतर्राष्ट्रीय प्रतियोगिता का एंथम सॉन्ग है? तो ICC men's world cup 2023 जो हो रहा है भारत में। और अभी भी आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो याद दिला देता हूँ, कोई भूल जाते हैं तो लाइक कर देना दोस्त, और इसे अपने दोस्तों में शेयर ज़रूर करना, या जो भी स्टडी ग्रुप आपके पास होते हैं व्हाट्सअप, फेसबुक, टेलीग्राम पे, तो एक बार शेयर ज़रूर कर देना दोस्त। बाकी अभी कल का होमवर्क प्रश्न देखते हैं और सेशन एंड करते हैं। तो कल के वीडियो में आपसे पूछा था अर्थ ओवरशूट डे कब मनाया गया, तो आंसर होगा, आप सभी ने प्रश्न का बिल्कुल सही उत्तर दिया। अब ये राज का आपका होमवर्क प्रश्न।